गुड मॉनी फ्रेंड्स इस अंजे रोडा बंस अगें और आज हम लोग फिर एक नए टॉपिक पर डिसकस करेंगे आपको कुछ नए टॉपिक के बारे में बताऊंगा लेकिन उससे पहले मैं जानना जाता हूं कि क्या आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब किया अगर नह की लेक्राइब करेंगे आपके श्रीक की सफाई के बारे में जैसे ही हां दिकिल आपने ठीक सुना यह शरीक की सपाई अनो रेगल्र करते हैं खिस सुब्सद स tenían बादल शो करेंगे थाकि है और आप नहाते हो पिसमेर आया क्ली का बॉली साफ रहे लेकिन कि आपको पता है आपके बॉडी के इंटर्नल पार्ट्स को भी साफ करने की वज़रों करती है क्योंकि आज की देट में इतना पॉलूशन के बारे में हम लो सुन रहे हैं एर पॉलूशन, वाटर पॉलूशन, नॉइस पॉलूशन इन सब चीजों उसका असर हमारे बॉडी के इंटर्नल पार्ट्स पे भी पड़ता है जो जिनमें खराब जिनमें गंदगी लगती है जिनमें पॉलूशन की वज़े से प्रॉब्लम्स आ सकने है तो हमारे शरीर के अंदर पार्ट्स को सभाई करने के लिए जो मेटीरियल है वो है फाइबर जो हमारे खाने पिने में मुझूद होना चाहिए डॉक्ट्रों का कहना है कि एक आदमी एक मेल के खाने में जो भी वो टोटल जितना खाना काता है उसका 35% फाइबर कंटेंट होना चाहिए और एक लेडिज के केश में 28% फाइबर होना चाहिए अब फाइबर खाने में आप कैसे बढ़ा सकते हो तो फाइबर आपको मिलता है अलग-अलग कलर के फ्रूट्स में या पत्तिजार सब्जियों में हरी सब्जियों में या ड्राइ फ्रूट्स में या इस तरह के कुछ जैसे अलग-अलग शिम्रामलेच है या और भी इस तर में छाता है तो इंटस्टाइन की इन्टर्न प्रवाट को किийर करता है सफाई करता जिससे आपके ऑडिट का डाइजेशन सिस्टम अच्छा होता है आपको फिलूशन से लगने की ताकत मिलती है आप फिलूशन से से यसा सकते हो और आपका खाने पीने डाइजेशन बिल्कुल प्रॉपर चलता रहता है तो अब अगर आप फाइबर इतना मात्रा वे खा सकते हो तो आप अराम से खाईए आप अपने शरीर को सब्सक्राइब सकते हैं अदरवाइस उसी का एक आल्टरनेट फूद सप्लिमेंट हमार करती हुई है आप उस प्रॉडक्स को अपकर्शेश करके आप मंगा सकते हैं और अपने बॉड़ी को केर कर सकते हैं ठीक है थैंक्यू वस यही आपको बताना था और लेकिन फिर में एक बार अगर आपको यह हमारा इंफोर्मेशन अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब् बटन दमाना ना भूलिए ताकि आपको रेगुलर अब्डेट्स मिलते रहें